अनंत कोटि ब्रह्मांड नायक राजाधिराज योगिराज सच्चिदानंद सद्गुरु श्री साईनाथ महाराज की जय।
ओम श्री साईनाथाय नमः। स्वागत है आप सभी का साईं DIDAR CHANNEL पे। मैं साई अनु आप सभी का तहे दिल से स्वागत करती हूँ और उम्मीद करती हूँ आपको सारे वीडियोस जो भी बाबा के दर्शन होते हैं ज़रूर अच्छे से आप दर्शन करते होंगे, क्योंकि जो दुआ दिल से निकलती है वो कभी खाली नहीं जाती। जो हम बाबा किसी के लिए प्रे करते हैं, कभी होता है ना कि हमने किसी के लिए प्रे की और उसकी दुआ कबूल हो गई और उसको वो चीज़ मिल गई, तो वो सच्चे दिल की दुआ होती है जो मालिक कभी खाली नहीं मोड़ता, हमेशा उसका फल उसको ज़रूर मिलता है, ये होता है। तो आइए आज बात करते हैं उन डेवोटीज़ के लिए जिनके मन में बहुत सारी शंकाएँ होती हैं, बहुत सारी उलझनें होती हैं कि बाबा सुनते नहीं हैं, बाबा सुनते नहीं हैं, बाबा सुनते नहीं हैं। तो उनसे मैं बोलना चाहती हूँ कि बाबा सुनते हैं। बाबा सुनते कैसे हैं और क्यों नहीं सुनते हैं, ये भी हम ज़रूर शेयर करेंगे। जितनी हमारी बाबा ने हमें जितनी काबिल बनाया है उतना आपको ज़रूर शेयर करूँगी आगे मालिक की जैसी इच्छा, ठीक है। तो सबसे पहले जो कहते हैं मालिक ने हमें जो बख्शा है वो सबसे बड़ी बात तो दो आँखें, इतना अच्छा शरीर, हम चल सकते हैं, फिर सकते हैं, बोल सकते हैं, और हमें क्या चाहिए? हाँ, और क्या चाहिए, क्या मांगते हो उस मालिक से? पैसा जो कभी रहता है और कभी नहीं रहता, कभी फ़कीर भी अमीर हो जाता है, कभी अमीर भी फ़कीर हो जाता है, ठीक है। ये सब समय का फेर है। तो हमें, हमें क्या चाहिए? अ, बहुत सारी भाषाएँ हैं, अ, हिंदी में, शुद्ध हिंदी में कहे तो बहुत सारा, मतलब मुझे तो समझ में नहीं आता, ठीक है। मुझे समझ में क्या आता है, जो साफ शब्दों में कहा जाए, अच्छे कर्म करो, किसी का दिल ना दुखाओ, किसी का दिल ना तोड़ो, गरीबों को भोजन खिलाओ, आपके दरवाजे पर कोई आता है उसको कभी दुत्कारो मत, ठीक है, उसको कभी ऐसे शब्द मत बोलो, क्योंकि बाबा ने हमें यही सिखाया है। बाबा एक शक्ति जो आज भी हमारे साथ होती है, आज भी हमारे साथ खड़ी होती है। अभी बाबा ना जाने यहाँ ही कहीं घूम रहे होंगे, मुझे देख रहे होंगे कि मेरा बच्चा वीडियो बना रहा है और मेरे बच्चे उसको शो देख रहे हैं, है ना। तो ये सब मालिक की इच्छा होती है। बड़ी-बड़ी बातें हम लोग करते हैं, लेकिन हाँ, जिनके ऊपर दुख आता है वो बेचारे टूट जाते हैं, है ना। उनको, अ, स-, वो समझते हैं कि बाबा सुनते नहीं हैं। उनका भी कहना मैं गलत नहीं कहती हूँ, सही कहती हूँ। वो भी बाबा से शिकायत करते हैं कि बाबा आप सुनते नहीं हो, उनका कहना बिल्कुल जायज़ है।
लेकिन उनसे भी मैं कहना चाहूँगी, हम भी एक वक्त था जब यही कहते होते थे कि बाबा सुनते नहीं हैं, एक वक्त था। लेकिन वो वक्त मेरी मेहनत और मेरे बाबा की कृपा ने बदला है, मेरे बाबा ने रहमत की और मैंने मेहनत की। जब तक मैं मेहनत नहीं करती थी, मैं बाबा को दोष लगाती जाती थी और बाबा उसको सुन के क्या करेंगे, जब मैं मेहनत ही नहीं कर रही हूँ, मैं किसी चीज़ पे काम ही नहीं कर रही हूँ और मैं दोष लगा रही हूँ बाबा पर, तो क्या वो बाबा करेंगे? नहीं करेंगे। मैं सोच के बैठ जाऊँ कि मेरा काम होगा होगा होगा, मैं इमेजिन कर रही हूँ कि मेरा काम होने वाला है, होने वाला, अरे जब मैं करूँगी नहीं तो क्या, कहाँ से हो जाएगा काम मेरा, कौन करेगा उस काम को? हिम्मत मर्दा मदद खुदा, जब हिम्मत इंसान करता है तभी मदद भगवान करता है। भगवान सिर्फ आपकी हेल्प करता है, ठीक है, करना खुद को पड़ता है। कृष्ण भगवान ने अर्जुन की मदद की थी, ठीक है ना, हेल्प की थी, करना हमको ही पड़ता है। वो हमारे सोच के ऊपर है कि हम सोचो, अच्छा सोचो, लेकिन सोचने के साथ साथ उसको करने की हिम्मत भी रखो। सोचना अच्छी बात है, लेकिन करना उससे भी ज़्यादा अच्छी बात है। सक्सेसफुल तभी होगे जब कुछ करोगे, ठीक है। मुझे भी बहुत लोगों से मैंने सुना है कि ये ऐसी है, ये वैसी है, लेकिन वो मैं जानती थी कि मेरे हालात कैसे हैं। एक समय था जब हम कोई बहुत लोग बोलते थे कि तुम करते नहीं हो, लेकिन हमें पता था कि हमारे हालात ही ऐसे हैं, हम क्या करें। लेकिन उन हालातों को हम जब ये सीख गए कि कोई अपना नहीं है, सब दिखावे के रिश्ते हैं, सब लोग आते हैं, बोलते हैं, चले जाते हैं, जब हमने ये जान पाए तब जाके हम सक्सेसफुल हो पाए। तब हमने ये जाना कि जो करना है खुद से करना है, सुनने वाला एक ही है। दुनिया लाख आपसे आएगी, पूछेगी अरे और क्या बताइए, क्या हो रहा है आपके घर में, क्या है, क्या हाल चाल है, उसकी शादी हुई कि नहीं हुई, उसके ये वो, अरे तमाम क्या सवाल सवाल करती है। और उसके बाद आपके सामने जो इंसान आपके सामने किसी और की बुराई कर रहा है ना, डेफिनेटली मेरे से दावा ले लो कि वो इंसान किसी और के सामने आपकी भी बुराई करेगा, ठीक है। जो आपसे मीठी मीठी बातें करके किसी और को फंसा रहा है ना, वो उधर जाके आपको भी फंसाएगा। इसलिए किसी की मीठी बातों में मत फंसना, मीठे लोगों से दूर रहो। और जो लोग ऐसा करते हैं वो सोचते हैं उधर भी मैं अपना बना रहूं और इधर भी मैं अपना बना बना बन के रहूं, उन लोगों का क्या होता है लास्ट में, वो बीच में जाके वो दोनों तो एक हो गए, जो बीच में था वो नीचे चला गया। इसलिए हमेशा एक तरफ रहो, चाहे सच्चे मतलब चाहे वो छूट जाए तो छूट जाए, लेकिन सच सच।
ठीक है, कभी भी कोई गलत काम मत करो। सारा मतलब एक ही जगह पे ख़त्म होता है, अपने आप से मतलब रखो। दूसरे जो कहते हैं किसी किसी छिप छिप के, अरे एक डिवोटी का मेरे पास मैसेज आया कि अनु जो छिप छिप के बातें सुनते हैं उनका क्या किया जाए? तो मैं उनसे यही कहूँगी, जो छिप छिप के सुनता है ना, उसकी आदत है छिप छिप के सुनने की। वो ये देख, वो मैं बार बार आपसे कहती हूँ ना, हम अगल बगल देख लेते हैं कि यार कोई देख तो नहीं रहा, लेकिन ऊपर देखना भूल जाते हैं। सबसे बड़ा मालिक तो ऊपर बादशाह बैठा है, सबसे बड़ा खिलाड़ी ऊपर बैठा है। हम लोग तो छोटे मोटे खेल खेलते हैं, वो बहुत बड़े बड़े खेल खेलता है। वो ऐसे खेल खेलता है कि आपको गिरा भी देता है और आपको पता भी नहीं लगता, और आप सोचते हो कि बाबा सुनते नहीं हैं। ठीक है, बाबा सुनते हैं लेकिन आपको सुनाना नहीं आता है। अच्छे से सुनाओ तो सुनेंगे। और जिन लोगों के क्वेश्चंस होते हैं ये नौ दीपक के बारे में, ग्यारह दीपक के बारे में, तो नौ दीपक बाबा की नवविधा भक्ति का घोतक हैं, ज़रूर जलाइए। और जब भी ग्यारह दीपक जलाएं, जब भी आपकी इच्छा करती है तो ग्यारह दीपक जलाएं, तो ग्यारह वचनों को ज़रूर याद करें बाबा के। ठीक है, जब भी आप ग्यारह दीपक जलाते हैं तो बाबा के ग्यारह वचन ज़रूर पढ़ें। एक एक दीपक जलाते हुए एक एक वचन आएगा और पूरे ग्यारह दीपक जब जल जाएंगे तो ग्यारह वचन भी बाबा के संपूर्ण हो जाएंगे। और कभी भी अगर आप ऊदी लेते हो, पानी के साथ लेते हो, जल के सॉरी जल के साथ लेते हो, तो कभी भी खाली ऊदी ऐसे नहीं पीना, पहले ग्यारह वचन पढ़ना, उसके बाद ऊदी लेना। ठीक है, उससे शक्ति जो होती है ना देवा की, वो डबल हो जाती है और वो ठीक भी हो जाता है। जब भी ऊदी आप लो तो उसके साथ साथ ग्यारह वचन पढ़िए, बाबा को याद करिए, उसके बाद ऊदी ले लीजिए अंदर, सब कुछ ठीक हो जाएगा। ठीक है, और जो बोलो सोच समझ के बोलो, बिना सोचे समझे कभी कुछ मत कहना, मालिक को भी खुद को भी। क्योंकि कई बार हम किसी को जब बुरा भला कहते हैं ना, खुद को भी कहते हैं, कई लोग ऐसे होते हैं जो खुद को भी बोल जाते हैं, उनको समझ में नहीं आता कि हमें क्या कहना चाहिए। खुद को भी बोलते तो बहुत सोच समझ कर बोला करो, ना जाने कब आपकी जुबान में सरस्वती माँ का वास हो जाए और आपकी बात सच हो जाए तो क्या करोगे, क्या करोगे, वापस ले लोगे? मुंह से निकली बात कभी वापस नहीं जाती। ठीक है ना, इसलिए कहते हैं ना, अति का भला ना बोलना, अत की भली ना चुप, अति का भला ना बरसना, अत की भली ना धूप। कुछ भी ज़्यादा अच्छा नहीं होता, हद से ज़्यादा जो चीज़ हो जाती है ना वो हमेशा नुकसान देती है। किसी का आशीर्वाद लो, सुबह उठ के किसी को देनी है तो दुआ दो, और लेना है तो किसी का आशीर्वाद लो, बददुआ कभी मत लेना। और जो आपको बिना वजह बददुआ देता है, हमेशा याद रखो वो बददुआ कभी आपको लगेगी नहीं। ठीक है, जो बददुआ आपको, अब आपने कुछ किया नहीं, वो फालतू में आपको कुछ ना कुछ बोल रहा है, तो वो कभी आपको नहीं लगेगी। बोलने दो उसको जी भर के, आप उससे आर्ग्यूमेंट मत करो, उसको जो बोलना है उसको बोलने दो।
क्योंकि वो आपको लगने वाला नहीं है। और आप जिस काम को करने जा रहे हो उस काम के लिए अच्छा बोलो, मालिक का आशीर्वाद लेकर घर से निकलो, आपका काम कभी नहीं रुकेगा। सच्चा दिल रखना बस, इसमें कभी खोट नहीं आना चाहिए, ठीक है। और अगर मुझसे कोई गलती हो जाती है, कोई, कोई भी मिस्टेक हो जाती है तो मुझे माफ़ करना, ठीक है। बाकी आपको जो भी टॉपिक्स होते हैं आप मुझे व्हाट्सएप पर ज़रूर मैसेज कर दिया करें, उस टॉपिक को लेकर के हम ज़रूर आपके सामने उसको क्लियर करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। अभी मुझे इजाज़त दीजिए। ओम साई राम, जय साई राम।